दोस्तों, आज की कहानी में हम एक ऐसे आदमी को देखेंगे जो कि चीनी पाउडर की सप्लाई करने के लिए एक नकली परिवार बनाता है, लेकिन इसी बीच उनके पीछे एक ऐसा गुंडा पड़ जाता है जो कि उनकी ज़िंदगी के घोड़े लगा देता है। तो कहानी शुरू होती है और हम राजू रस्तोगी को देखते हैं जो कि एक छोटा मोटा ड्रग डीलर होता है। इसके बाद हम शालू शातिर को देखते हैं जो कि एक बार डांसर होती है। फिर जब शालू शातिर अपने घर पर आती है, तब हम देखते हैं कि राजू रस्तोगी और शालू शातिर एक ही बिल्डिंग में रहते हैं और वो दोनों हमेशा ही एक दूसरे से लड़ते झगड़ते रहते हैं। यहाँ पर हमें यह भी पता चलता है कि शालू शातिर की फाइनेंशियल कंडीशन इतनी ज़्यादा खराब है कि वो अपने घर का रेंट तक भी नहीं चुका पा रही। उधर राजू रस्तोगी के घर पर छुट्टन लाल नाम का एक लड़का आता है और उसे चीनी पाउडर मांगने लगता है, लेकिन राजू रस्तोगी उसे पाउडर देने से मना कर देता है और कहता है कि मैं चूतियों को पाउडर नहीं देता। तभी छुट्टन बाहर देखता है कि कुछ गुंडे एक लड़की को तंग कर रहे होते हैं, जिसको देखकर वो उसकी मदद करने उसके पास जाता है, लेकिन वो गुंडे छुट्टन लाल की ही ठुकाई कर देते हैं। तभी छुट्टन लाल को देखकर राजू रस्तोगी वहाँ पर आता है और जैसे तैसे करके मामले को संभाल लेता है, लेकिन तभी अचानक छुट्टन लाल के पिछवाड़े में पता नहीं क्या चुलसी मचती है और वो सभी को बता देता है कि राजू रस्तोगी एक ड्रग डीलर है। अब ये सुनते ही वो गुंडे राजू रस्तोगी के पीछे पड़ जाते हैं और उसका सारा पाउडर और पैसे चुराकर वहाँ से भाग जाते हैं। अब इस इंसिडेंट से राजू रस्तोगी की बुरी तरह फटी पड़ी थी, क्योंकि वो पाउडर उसने जिस डीलर से खरीदा था उसने उसके पैसे अभी तक नहीं चुकाए थे। अब राजू रस्तोगी जानता था कि वो डीलर उसकी फाड़ देगा, इसलिए वो उस डीलर की कॉल्स को इग्नोर करने लगता है। लेकिन अगले ही दिन डीलर के लोग राजू रस्तोगी को किडनैप करके डीलर के पास ले जाते हैं, जिसका नाम पप्पू मिश्रा होता है। फिर पप्पू मिश्रा राजू रस्तोगी के सामने दो ऑप्शन रखता है कि या तो वो उसके पैसे दे दे या उसकी एक फैक्ट्री जो कि मैक्सिको में है वहाँ से उसे पाउडर को स्मगल करके यहाँ पर लाना होगा, जिसके लिए वो उसे खूब सारे पैसे भी देगा। अब राजू रस्तोगी के पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता, इसलिए वो ये काम करने के लिए राजी हो जाता है। फिर घर आकर वो सोचने लगता है कि कैसे वो चीनी पाउडर को बॉर्डर के इस पार लेकर आएगा, क्योंकि बॉर्डर पर पुलिस के कुत्ते उसे सूंघ लेंगे, जिससे वो पक्का पकड़ा जाएगा। लेकिन तभी उसकी नजर एक फैमिली पर पड़ती है जो कि छुट्टियाँ मनाने के लिए बाहर जा रहे थे। वहीं रास्ते में उन्होंने ट्रैफिक रूल भी तोड़ा था, लेकिन पुलिस वाला उन्हें कुछ नहीं कहता। अभी देखकर राजू रस्तोगी को एक आइडिया आता है कि वो भी फैमिली वेकेशन के बहाने उस पाउडर को यहाँ पर ला सकता है, जिससे पुलिस भी उस पर शक नहीं करेगी। लेकिन इस काम को करने के लिए उसे एक फैमिली की जरूरत थी, तो वो अपनी एक नकली फैमिली बनाने के काम में लग जाता है। फिर सबसे पहले वो शालू शातिर के पास जाकर उसे अपनी नकली पत्नी बनने को कहता है, जिस पर शालू शातिर पहले तो उसे मना कर देती है, पर जब राजू रस्तोगी उसे पैसे ऑफर करता है तो वो इस काम को करने के लिए मान जाती है। फिर इसके बाद वो छुट्टन और मुन्नी बेईमान के पास जाता है और उन्हें उसके नकली बच्चे बनने के लिए मना लेता है। दोस्तों, मुन्नी बेईमान वही लड़की है जिसे उस रात इन दोनों ने गुंडों से बचाया था। इसके बाद सभी लोग प्लेन में बैठकर मैक्सिको पहुंच जाते हैं, जहां से आगे वो एक वैन में बैठकर कुछ देर बाद उस लोकेशन पर पहुंच जाते हैं जहां से उनको वो माल उठाना था।
लेकिन वहाँ पर पहुंचकर उनको पता चलता है कि पप्पू मिश्रा ने उनको धोखा दिया है। दरअसल उसने इनको कुछ किलो ही माल उठाने को कहा था, लेकिन वहाँ पर तो इतना माल था कि इससे उनकी पूरी वैन ही भर जाती है। लेकिन अब राजू रस्तोगी के पास और कोई ऑप्शन भी नहीं था, इसलिए वो सारा माल अपनी वैन में भरकर वहाँ से निकल जाता है। लेकिन फैक्ट्री से निकलते ही रास्ते में उन्हें एक पुलिस वाला रोक लेता है, जिसको देखकर वो सभी लोग घबरा जाते हैं और उन्हें लगने लगता है कि अब वो पकड़े जाएँगे। लेकिन वो पुलिस वाला रिश्वतखोर था और वो उनसे कुछ पैसे लेकर उन्हें बिना चेक किए वहाँ से जाने देता है। फिर कुछ देर तक ड्राइविंग करने के बाद वो लोग बॉर्डर पर पहुँच जाते हैं, जहाँ पर उनकी मुलाकात एक और फैमिली से होती है, जहाँ पर पप्पू पनौती और कंगाली नाम का एक कपल अपनी बेटी ढोलकी के साथ कहीं पर जा रहे थे। वहीं जब छुट्टन लाल की नज़र ढोलकी पर पड़ती है तो उसका छोटा पप्पू खड़ा होकर सलामी देने लगता है। तभी बॉर्डर पर चेकिंग के दौरान कुछ पुलिस वाले उनको वैन से नीचे उतार देते हैं। फिर एक पुलिस वाला वैन के अंदर जाकर चेक करने ही जा रहा होता है कि तभी पीछे से कुछ लोग वहाँ से भागने लगते हैं, क्योंकि वो लोग गैर कानूनी तरीके से बॉर्डर को पार कर रहे थे। अब उन लोगों को देखकर पुलिस वाला राजू रस्तोगी को आगे जाने देता है और कहता है कि हम लोग इन्हें ही ढूंढ रहे थे। अभी सुनकर वो सभी जल्दी से वैन के अंदर चलते हैं और सक्सेसफुली बॉर्डर को क्रॉस कर लेते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ जिस फैक्ट्री से राजू रस्तोगी माल लेकर निकला था, वहाँ पर उस फैक्ट्री का असली मालिक निर्मल निरोध आ जाता है। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि पप्पू मिश्रा ने राजू रस्तोगी से झूठ बोला था कि उस फैक्ट्री का मालिक वो है और उसने धोखे से निर्मल निरोध का सारा माल राजू रस्तोगी से चोरी करवा लिया था। फिर यहाँ पर निर्मल निरोध को जब पता चलता है कि उसका सारा माल किसी ने चुरा लिया है तो वो तुरंत एक आदमी के साथ राजू रस्तोगी को पकड़ने उसके पीछे लग जाता है। दूसरी तरफ़ वो सभी लोग खुशी खुशी घर की तरफ़ जा ही रहे थे कि तभी अचानक उनकी वैन खराब हो जाती है। लेकिन कुछ ही देर में वहाँ पर कंगाली और पनौती आ जाते हैं, जो उनको गैराज तक लिफ्ट देने की बात करते हैं। इसके बाद वो सभी लोग उनकी वैन पर चढ़ जाते हैं और गैराज की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। तभी बातों ही बातों में राजू रस्तोगी को पता चलता है कि पनौती एक नारकोटिक्स ऑफिसर है और छुट्टियाँ बिताने के लिए यहाँ पर आया हुआ है। अब ये बात सुनते ही राजू रस्तोगी की फट जाती है और वो अपने बाकी साथियों से कहता है कि हमें इन चूतियों से कैसे भी करके छुटकारा पाना होगा। लेकिन यहाँ पर भी उनकी किस्मत के एल लगे हुए थे, क्योंकि जिस गैराज में वो अपनी वैन ठीक करवाने जाते हैं, वो गैराज बंद होता है। इसलिए पनौती उन लोगों को आज रात उनके साथ ही जंगल में कैंप लगाने को कहता है, जिस पर ना चाहते हुए भी राजू रस्तोगी और बाकी लोगों को उनकी बात माननी पड़ती है। फिर रात को कैंप के दौरान जब पनौती और कंगाली सभी को सलमान भाई के गाने सुना रहे थे, तभी राजू रस्तोगी और शालू शातिर प्लान बनाते हैं कि आधी रात को जब ये दोनों चूतिए सो जाएँगे तो ये लोग उनकी वैन चुरा कर यहाँ से भाग जाएँगे। वहीं पर हम छुट्टन लाल को देखते हैं, जो कि ढोलकी को सेट करने में लगा हुआ था, ताकि वो पूरी रात उसे बजा सके। लेकिन उसे पता नहीं होता कि लड़की के साथ मजदूरी कैसे करनी है तो वो ढोलकी को बजा नहीं पाता। अब ये देखकर राजू रस्तोगी को उस पर तरस आने लगता है और फिर वो उसे मजदूरी करने की कुछ टिप्स देता है। फिर आधी रात को जब सभी सो जाते हैं तो राजू रस्तोगी और शालू शातिर पनौती और कंगाली के टेंट में वैन की चाबी चुराने के लिए घुस जाते हैं।
लेकिन तभी पनौती राजू रस्तोगी का हाथ पकड़ लेता है, जिससे उसको लगने लगता है कि अब तो वो पकड़े गए। लेकिन तभी उनको यहाँ पर एक बात और पता चलती है कि पनौती और कंगाली की मैरिड लाइफ कुछ खास अच्छी नहीं चल रही, इसलिए वो लोग कुछ एक्साइटिंग करना चाहते हैं। दरअसल यहाँ पर वो लोग ये चाहते थे कि राजू रस्तोगी कंगाली के साथ और पनौती शालू शातिर के साथ मजदूरी करे, लेकिन राजू रस्तोगी और शालू शातिर को उनका ये प्लान अच्छा नहीं लगता और वो अपना पिछवाड़ा उठाकर वहाँ से भाग जाते हैं। इसके बाद जब सभी लोग वैन में बैठे थे, तभी वो वहाँ पर ढोलकी को देखते हैं, जो कि छुट्टन लाल को दबा दबा कर किस करना चाहती थी, लेकिन चूतिया छुट्टन लाल उसकी ये बात समझ नहीं पाता और वहाँ से भाग जाता है। फिर वापस वैन में आने पर शालू शातिर और मुन्नी बेईमान उसे लड़कियों को किस करना सिखाती हैं, क्योंकि उसने आज तक कभी भी किसी लड़की को किस नहीं किया था। लेकिन तभी ढोलकी वहाँ पर आ जाती है और ये सब देखकर वो समझ नहीं पाती कि ये कैसा चूतिया परिवार है, जहाँ पर एक बेटा अपनी माँ और बहन को ही चूसने में लगा हुआ है, इसलिए वो इस सबसे गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है। अब इस बात से छुट्टन लाल बहुत परेशान हो जाता है, क्योंकि अब वो भी ढोलकी को पसंद करने लगा था। फिर अगले दिन पनौती की फैमिली राजू रस्तोगी की फैमिली को गैराज तक छोड़ने जाते हैं, क्योंकि अब उनकी वैन ठीक हो चुकी थी और फिर पनौती और कंगाली उन्हें वहीं पर छोड़कर वहाँ से चले जाते हैं। फिर गैराज के अंदर आने पर राजू रस्तोगी की मुलाकात निर्मल निरोध से होती है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि जो माल वो पप्पू मिश्रा का समझकर ले जा रहा था, वो असलियत में निर्मल निरोध का है। अब निर्मल निरोध उनके इस अपराध के लिए सभी को जान से मारने की धमकी देता है, जिस पर राजू रस्तोगी उससे माफ़ी मांगते हुए कहता है कि उन्होंने ये जानबूझकर नहीं किया। इसी दौरान निर्मल निरोध को यह भी पता चलता है कि शालू शातिर एक बार डांसर है तो वो उसे वहाँ पर डांस करने को कहता है। फिर जब शालू शातिर अपना अश्लील डांस दिखाकर सभी गुंडों के घोड़े खड़े कर रही होती है, तभी मौके का फ़ायदा उठाकर राजू रस्तोगी अपनी वैन निकालता है और सभी को उसमें बिठाकर वहाँ से निकल जाता है। इसी दौरान छुट्टन लाल ड्राइव कर रहा था, जबकि उसे ड्राइव करना आता भी नहीं था। इसी दौरान एक मकड़ी छुट्टन लाल के कच्छे में घुस जाती है और उसके नुन्नू पर काट लेती है। अब इससे छुट्टन लाल को बहुत दर्द होता है और दर्द के मारे वो वैन को कंट्रोल नहीं कर पाता और उनका एक्सीडेंट हो जाता है। अब मकड़ी के काटने पर छुट्टन लाल का दिमाग खराब हो जाता है, इसलिए सभी उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। वहाँ पहुंचकर राजू रस्तोगी पप्पू मिश्रा को बहुत ज़्यादा गालियाँ देता है, क्योंकि आज उस चूतिए की वजह से इन लोगों की जान जाने वाली थी। इसके बाद वो उससे इस काम के और भी ज़्यादा पैसे मांगने लगता है और कहता है कि अगर तुमने मुझे पैसे नहीं दिए तो मैं ये सारा माल निर्मल निरोध को वापस कर दूँगा और उसे तेरा ठिकाना भी बता दूँगा। अब ये बात सुनकर पप्पू मिश्रा की फट जाती है और वो उसे ज़्यादा पैसे देने के लिए मान जाता है। उधर छुट्टन लाल के ठीक होने के बाद राजू रस्तोगी उसे हड़बड़ी में वहाँ से ले जाने लगता है, जिस चक्कर में वो उसे व्हील चेयर से नीचे गिरा देता है। अब ये बात शालू शातिर को बहुत बुरी लगती है, क्योंकि छुट्टन लाल की तो वैसे ही मरी पड़ी थी और राजू रस्तोगी को यहाँ से भागने की लगी हुई थी। अब इसी बात को लेकर राजू रस्तोगी और शालू शातिर के बीच में झगड़ा होने लग जाता है, जहाँ पर बातों ही बातों में राजू के मुँह से निकल जाता है कि उसे इस काम को पूरा करने के दस लाख मिल रहे हैं। अभी सुनकर शालू शातिर की फट जाती है और वो राजू रस्तोगी से कहती है कि तुम तो इतने पैसे कमाने वाले हो और तुमने मुझे सिर्फ़ तीन हज़ार डॉलर दिए हैं। ये सुनकर मुन्नी बेईमान कहती है कि मुझे तो सिर्फ़ हज़ार डॉलर मिले हैं। तभी वहाँ पर छुट्टा लाल कहता है, क्या तुम लोगों को इस काम के पैसे भी मिल रहे हैं? जिसको देखकर हमको समझ आता है कि राजू रस्तोगी इसे चूतिया बनाकर यहाँ पर लाया था।
अब ये जानने के बाद वो तीनों राजू रस्तोगी का साथ देने से मना कर देते हैं, जिसके बाद राजू रस्तोगी उन तीनों को वहीं छोड़कर माल की डिलीवरी करने के लिए अकेला निकल जाता है। इसके बाद जब मुन्नी बेईमान अपने एक दोस्त से बात कर रही थी, तभी हमें पता चलता है कि वो राजू रस्तोगी और शालू शातिर को सच में अपनी फैमिली मानने लगी थी और फिर कुछ देर बाद वहाँ पर शालू शातिर और छुट्टन लाल भी पहुँच जाते हैं। दूसरी तरफ़ हम राजू रस्तोगी को देखते हैं, जिसे अपने बाकी साथियों के बिना अब अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए वो उन लोगों के पास वापस आ जाता है और उन सभी से कहता है कि उसे इस काम को करने पर जितने भी पैसे मिलेंगे, वो उन पैसों को सभी में बराबर बांट देगा। अब ये बात बाकियों को भी अच्छी लगती है, जिस वजह से वो राजू रस्तोगी को माफ़ कर देते हैं। इसके बाद जब वो लोग अपनी वैन की तरफ़ जा रहे थे, तभी रास्ते में उन्हें कंगाली और ढोलकी दिखाई देते हैं। फिर ढोलकी छुट्टन लाल को देखकर अपनी मॉम को उस रात के बारे में बताने लगती है कि मैंने छुट्टन लाल को अपनी माँ और बहन को किस करते हुए देखा था। अब ये सुनकर छुट्टन लाल घबरा जाता है और वो उनको सब कुछ सच बता देता है कि हम लोग असली फैमिली नहीं हैं, हम तो बस मैक्सिको से माल स्मगल करके वापस अपने घर जा रहे हैं। तभी वहाँ पर निर्मल निरोध का एक आदमी आ जाता है, जिसके पास गन होती है। अब ये देखकर वो सभी लोग डर जाते हैं, लेकिन तभी सही टाइम पर पनौती वहाँ पर आकर उस आदमी को मारकर बेहोश कर देता है। पर कुछ ही देर में वहाँ पर निर्मल निरोध भी आ जाता है और ढोलकी को पकड़ लेता है। अब वो उन सभी चूतियों को एक साथ टपकाने ही वाला था कि तभी आतिशबाजी के कारण उसका ध्यान भटक जाता है और राजू रस्तोगी इस बात का फ़ायदा उठाकर निर्मल निरोध के हाथ से गन छीन लेता है। तभी छुट्टन लाल के पिछवाड़े में फिर से चुल मचती है और वो निर्मल निरोध को मुक्का मारकर वहीं पर ढेर कर देता है, जिसके बाद वो ढोलकी के पास जाता है और उसे दबाकर किस करने लगता है। अब सारी बातें पता होने के बाद भी पनौती उन सभी को वहाँ से जाने देता है, क्योंकि उसे पता चल गया था कि ये लोग अच्छे लोग हैं और ये काम वो मजबूरी में कर रहे हैं। इसके बाद राजू रस्तोगी सारा माल लाकर पप्पू मिश्रा को दे देता है, लेकिन तभी पप्पू मिश्रा उन्हें धोखा देता है और कहता है कि मैं तुम्हें इस काम का एक रुपया भी नहीं देने वाला। अब राजू रस्तोगी को तो पहले से ही पता था कि ये भड़वा उन्हें धोखा देगा, इसलिए उसने पनौती को यहाँ का एड्रेस पहले ही दे दिया था। फिर कुछ देर बाद पनौती अपने साथी पुलिस के साथ वहाँ पर आ जाता है और पप्पू मिश्रा को रंगे हाथों पकड़ लेता है। अब इतना सारा माल पकड़वाने के बदले सरकार उन्हें एक बड़ा सा घर देती है, जिसमें राजू रस्तोगी अपनी नकली फैमिली जो कि अब असली बन चुकी थी, उन सभी के साथ खुशी खुशी रहने लगता है। और दोस्तों, इसी के साथ ही ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है।